तो दोस्तों, ये ऐसा ज़बरदस्त काढ़ा है जिसकी वजह से कई तरह की गले की इन्फेक्शन, खांसी, कफ सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। आजकल viral भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, आप इसे बना के पीजिए। बस एक से दो दिनों में सारी समस्याएं खत्म कर देता है ये kadha और सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे आप नहीं पी सकते हैं। Namaskar doston, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ kadha recipe और ये kadha बहुत ही स्वादिष्ट होने के साथ साथ सेहत के लिए बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए शुरू करते हैं इस काढ़े को बनाना। ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है तेज पत्ता, यहाँ पे तीन तेज पत्ते लिए हैं मैंने, और ये मैंने लिया है दालचीनी। तो दालचीनी को थोड़ा सा दरदरा कूट के मैं रखती हूँ, जैसे किसी मसाले वगैरह में जब पीसना होता है तो ये आसानी से पीस जाता है। अदरक ले लिया है, काली मिर्च ले ली है मैंने, और यहाँ पे चार इलायची ले ली है छोटी वाली, ये लौंग है, और यहाँ पे मैंने लिया है अजवाइन। अजवाइन मैंने थोड़ी मात्रा में ली है और तुलसी जी के पत्ते लिए हैं मैंने। और सारी चीजों को आप अच्छे से पहले कूट लीजिएगा, कूटने से काढ़े में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अजवाइन अगर सर्दी का दिन हो तो ज्यादा ले सकते हैं, अभी गर्मी है इसलिए अजवाइन की मात्रा को मैंने कम रखा है। और ये सारी सामग्री दो कप काढ़े के लिए मैंने ली है। आप ज्यादा बनाना चाहते हैं तो थोड़ी थोड़ी सी इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब इमाम दस्ता लेंगे और सारी चीजों को उसमें डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने काली मिर्च और लौंग डाल दी है। तो सूखे मसाले सबसे पहले डालेंगे। सारे मसाले एक साथ कूटेंगे तो ये अच्छे से महीन नहीं हो पाएंगे, यानी कुट नहीं पाएंगे, इसलिए मैंने सूखे मसालों को पहले डाला है और इसे पहले मैं इस तरीके से कूट लूंगी। इसे अच्छे से कूट लेंगे ताकि जब हम kadha बनाएं तो इसका स्वाद पूरा अच्छे से काढ़े में आए। ये देखिए इस तरीके से दरदरा कूट लिया है मैंने, ये देखिए। और अब जो गीले वाले मसाले हैं यानी अदरक और तुलसी पत्ते, वो डाल के हम कूटेंगे। ये देखिए इन्हीं मसालों में इसे मैं डाल देती हूँ इस तरीके से और अब इसे कूट लेती हूँ। और ये जो तेज पत्ता है इसे इस तरीके से तोड़ के डाल देंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पे तोड़ के इस तरीके से रख लेती हूँ। तो चलिए अब ये अदरक और तुलसी पत्ते भी अच्छे से कूट लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से kadha बहुत ही जबरदस्त बनता है, सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है, गले के लिए अच्छा है। और आजकल तो वैसे भी बुखार का सीजन चल रहा है, viral bukhar का, बरसात का टाइम है। आप ये छोटे बच्चों को दीजिएगा तो इसमें काली मिर्च और अदरक की मात्रा को कम रखिएगा ताकि ये बच्चे के गले में लगे नहीं। आप बड़े और छोटे दोनों को दे सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने लिया है गुड़। आप इस काढ़े को चीनी में भी बना सकते हैं, पर गुड़ सेहत के लिए भी अच्छा होता है और काढ़े का कलर भी अच्छा आता है।
अब मैंने रखा है चाय का बर्तन गैस पे और इसमें डालेंगे तीन कप पानी। मैं यहाँ पे काढ़ा दो कप बना रही हूँ, लेकिन पानी मैं तीन कप डालूँगी क्योंकि एक कप पानी इसमें काढ़े के साथ मसालों के साथ अच्छे से पकते हुए जल जाएगा तो बाकी दो कप बचेंगे। अब हमने सबसे पहले तेज पत्ते डाल दिए हैं जिसे मैंने तोड़ के रखा था। तेज पत्ते डालने के बाद अच्छे से बॉयल होने देंगे दो से तीन मिनट। उसके बाद ये जो इमाम दस्ते में कूटा हुआ मसाला है इसे डाल दूँगी। ये देखिए, ये काढ़ा सेहत के साथ साथ पीने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और दोस्तों, आप इस काढ़े को तीन बार बना के दिन में पी सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम। अगर आपको कफ, कोल्ड कुछ भी हुआ हो तो आप इस काढ़े को जरूर पीजिएगा, बहुत ही फायदेमंद है। और ये देखिए, सारे मसालों को हमने डाल दिया है और मसालों को डालने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर तक अच्छे से बॉयल करेंगे। ये देखिए, और जब ये सारे मसाले बहुत अच्छे से बॉयल हो जाएँगे, अब हम डाल देंगे इसमें गुड़। ये देखिए, तो दो कप के हिसाब से मैंने गुड़ डाला है। आप चाहें तो इसे बिना गुड़ और चीनी के, जैसे जो कोई डायबिटिक हैं वो बिना गुड़ और चीनी के भी इस काढ़े को पी सकते हैं। ये देखिए, बहुत अच्छे से उबल चुका है। आप देख पा रहे होंगे गुड़ डालने से इसका कलर भी बहुत प्यारा हो गया है। चाय पत्ती वगैरह मैंने कुछ भी यूज नहीं की है और काढ़े की का रंग देखिए कितना अच्छा आया है। तो चलिए अब गैस की फ्लेम को करते हैं बंद, क्योंकि ये काढ़ा अच्छे से पक गया है। दो कप हो चुका है तीन कप का, और इस तरीके से इसे छान लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से छान लेते हैं। ये देखिए, अब ये गर्मा गर्म काढ़ा आप पीजिए, सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है दोस्तों। फिर से एक बार कह रही हूँ, गारंटी है कि अगर आपको कोल्ड, कफ या बुखार कुछ भी है और आपने काढ़ा दो से तीन दिन पी लिया तो सब कुछ बहुत अच्छे से ठीक हो जाएगा। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गार्निश किया है इसे तुलसी के पत्तों से और ये गर्मा गर्म हमारा काढ़ा तैयार है। मेरी ये काढ़े की रेसिपी पसंद आई हो तो एक छोटा सा लाइक जरूर दीजिएगा वीडियो को। और चलिए मिलते हैं एक नए दिन और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।